हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल jobdetector पे। दोस्तों, हमारा जो class चल रहा है Tata Steel junior engineer trainee को लेकर, उसमें हम लोग अभी मैकेनिकल के जो डोमेन्स सेक्शन होते हैं, जो आईओटी की, हमारा यहाँ 80 और 20 का सेक्शंस रहता है ना, 80 हमारा ब्रांच पेपर से रहता है और 20 हमारा आईओटी और इंडस्ट्रियल से रहता है दोस्तों। तो हमारा जो ब्रांच पेपर में हमारा एक सब्जेक्ट है Thermodynamics, हम लोग उसके टॉपिक कवर अप कर रहे हैं। तो आज चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। हम लोगों ने 100 क्वेश्चंस तक कर लिया था, तो चलिए देखते हैं आगे के, अ, क्वेश्चंस। देखिए आज का पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, addition of heat at constant pressure to a gas results in. अगर आप किसी गैस में हीट देते जा रहे देते जा रहे और अगर उस जगह पे, उस पॉइंट पे हम प्रेशर को कांस्टेंट रखें तो वहाँ पे क्या रिजल्ट होगा, वहाँ पे क्या होगा? तो अगर आप हीट दे रहे हो तो उसका टेम्परेचर राइज तो करेगा ही दोस्तों, उसका टेम्परेचर राइज करेगा, और वो जो टेम्परेचर राइज करेगा वो क्या करेगा, कुछ एक्सटर्नल वर्क करेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, raising it temperature and doing external work. अगर आप किसी गैस में हीट एडअप कर रहे हो और वहाँ पे उस पॉइंट पे टेम्परेचर मेरा कांस्टेंट है, तो वो जो जा-, सारा हीट एडिशन हो रहा है वो क्या करेगा, वो टेम्परेचर को राइज अप करेगा और, अ, वो जो हमारा एनर्जी होगा उसको वर्क डन में कन्वर्ट करेगा, एक्सटर्नल वर्क में। Next, Carnot cycle has maximum efficiency for. Carnot cycle का हमारा मैक्सिमम एफिशिएंसी किसमें होता है दोस्तों? रिवर्सिबल इंजन में। ठीक है, रिवर्सिबल इंजन में हमारा कार्नोट साइकिल का मैक्सिमम इफिशिएंसी होता है। तो 102 का यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, reversible engine. Next, measurement of temperature is based upon. Measurement of जो टेम्परेचर है दोस्तों वो क्या चीज़ पे बेस्ड है हमारा? मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर हमारा Thermodynamics के किस लॉ पे बेस्ड है? हमारे Thermodynamics के जीरोथ लॉ पे बेस्ड है। किस पे? जीरोथ लॉ पे। Next, Carnot cycle efficiency depends upon. Carnot cycle का हमारा एफिशिएंसी क्या क्या चीज़ पे डिपेंड करता है दोस्तों? कार्नोट साइकिल का हमारा एफिशिएंसी, ये जो ऑप्शंस दिए इसमें से हमारा किस, अ, स्टेटमेंट पर डिपेंड करेगा? पहला क्या है? पहला है properties of the medium and the substance use, जो सब्सटेंस यूज किए उसके प्रॉपर्टीज पे। दूसरा है इंजन के कंडीशन पे हमारा कार्नोट साइकिल डिपेंड करेगा। तीसरा है वर्किंग कंडीशन, चौथा है टेम्परेचर रेंज एंड फिफ्थ है effectiveness of insulating material around the engine. तो कार्नोट साइकिल का जो एफिशिएंसी होता है दोस्तों वो हमारा टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर रेंज ऑफ ऑपरेशंस पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा option number D.
Next, Carnot cycle efficiency is maximum when when initial temperature, जो हमारा कार्नोट साइकिल है उसका एफिशिएंसी जो है वो मैक्सिमम कब रहेगा? पहला है जब हमारा इनिशियल टेम्परेचर ज़ीरो केल्विन है, दूसरा फाइनल टेम्परेचर ज़ीरो है, ज़ीरो केल्विन, तीसरा बोल रहा है इनिशियल और फाइनल के बीच का जो डिफरेंस है वो हमारा ज़ीरो केल्विन है, चौथा बोल रहा है फाइनल टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री है, फिफ्थ है initial temperature is minimum possible. तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, जो हमारा कार्नोट साइकिल का एफिशिएंसी मैक्सिमम किस टेम्परेचर पे होता है, मैक्सिमम हमारा जब उसका फाइनल टेम्परेचर ज़ीरो केल्विन रहेगा तब हमारा कार्नोट साइकिल का मैक्सिमम एफिशिएंसी होता है, ठीक है। Next, an engine operates between temperature of 900 Kelvin and, uh, uh, to an another engine between, uh, T2 and 400. For do the for both do the equal or value of T2 will be. देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है आपको, यहाँ पे क्या निकालना है दोस्तों, यहाँ पे हमारा T2 निकालना है, मतलब टेम्परेचर 2 निकालना है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि दोनों जो इंजन है सेम वर्क कर रहा है, दैट मीन्स हमारा W1 होगा, पहला वाला इंजन का जो वर्क होगा that, that should be equals to W2, है ना। नेटवर्क ऑफ W1 जो हमारा W1 नेटवर्क है वो कैसे निकालेंगे, T1 minus T2, T1 minus T2 निकालेंगे। T1 तो हमारा 900 है, T2 तो हमें पता ही नहीं है, माइनस इतना, ठीक है। और जो हम हमारा W2 निकालेंगे, W2 वो भी हम निकालेंगे T1 minus T2, मतलब T2 माइनस ये जो हमारा फाइनल वाला दिया हुआ है माइनस 400, that means 900 minus T2 should be equals to T2 minus 400। ये इधर आएगा दोस्तों तो कितना हो जाएगा हमारा 1300 is equals to two T two, that means temperature 2 कितना आएगा 1300 बाई टू, सिक्स फिफ्टी, सिक्स फिफ्टी केल्विन जो होगा वो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा टी टू का, ठीक है दोस्तों। चलिए next, if heat be exchange in a reversible manner which of the following property of the working substance will change accordingly. क्या बोल रहा है यहाँ पे दोस्तों, इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि अगर हीट जो है रिवर्सिबल मैनर में एक्सचेंज हो रहा है तो कौन सा प्रॉपर्टी जो है सब्सटेंस का वो चेंज हो जाएगा, temperature, enthalpy, internal energy, entropy, all. कौन सा प्रॉपर्टी हमारा चेंज हो जाएगा, एंट्रोपी चेंज हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next, if a system after undergoing a series of process return to its initial state, then अगर एक सिस्टम है वो बहुत सीरीज ऑफ प्रोसेस से अंडरगो जाता है, वो जाता है और फिर अपने ओरिजिनल स्टेट तक आ जाता है, तो इसमें क्या होगा दोस्तों, इसमें हमारा क्या होगा, sum of heat and work transfer will be zero. Heat और वर्क ट्रांसफर जो होगा उस पूरे सिस्टम में दोस्तों वो ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
क्या था इसका क्वेश्चन? इसका क्वेश्चन था कि अगर एक सिस्टम जो है सीरीज ऑफ प्रोसेस से होके गुजरती है और अपने इनिशियल स्टेट पर आ जाती है तो वहाँ पे क्या होगा? वहाँ पे जो हमारा सब सीरीज में सम ऑफ हीट और जो वर्क ट्रांसफ़र हुआ होगा पूरे सिस्टम में वो होगा zero. Next, which of the following represent the permittable motion of the first kind? Permittable motion of the first kind कौन रिप्रेजेंट करता है दोस्तों? Permittable motion of the first kind, a machine that continuously creates its own energy. एक मशीन जो कि कंटिन्यूसली अपना एनर्जी क्रिएट करता है वो permittable motion of first kind पे रन करता है। Next, an in actual engine is to be design have same efficiency as Carnot engine, such a proportion is. एक एक्चुअल इंजन है उसको इस तरह डिज़ाइन किया गया कि उसका एफिशिएंसी जो है कार्नोट इंजन की है, तो क्या ये पॉसिबल है कि नहीं है? ये दोस्तों ये पॉसिबल है, बट यहाँ पे लॉट्स ऑफ हमारा सोफिस्टिकेशंस लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Option number D, it is quite possible. Next, a manufacturer claim claim to have a heat engine capable of developing 20 horsepower by receiving heat input of 400 kilokelvin and working between the temperature difference of 227 and 27. His claim is, देखिए एक मैन्युफैक्चरर क्या बोल रहा है कि वो हीट इंजन केपेबल करेगा जो कि कितना हमें वर्क देगा, पावर देगा 20 हॉर्स पावर का। वहाँ पे हम हीट इनपुट कितना दे रहे हैं 400 केल्विन, और उसका जो टेम्परेचर डिफरेंस है वर्किंग सब्सटेंस का वो 227 है एंड 27 है। दोस्तों ये जो वो क्लेम किया है इट इज़ नॉट पॉसिबल, ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। इतना हॉर्स पावर का हीट इंजन डेवलप कर रहे हैं विद द मिनिमम, आपका टेम्परेचर डिफरेंस भी देखिए कितना है, तो it is not possible. Next, in Carnot cycle heat is transferred at, Carnot cycle पे हीट क्या होता है, ट्रांसफर होता है, किस पोजीशन पे होता है दोस्तों, कांस्टेंट टेम्परेचर पे होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, option number C, in Carnot cycle heat is transfer at constant temperature. Next, a diathermatic wall is one which, diathermatic wall किसे कहते हैं दोस्तों, डायथर्मेटिक वॉल किसे कहते हैं हम, जो हमारा थर्मल इंटरेक्शन को परमिट करेगा, ऐसा वॉल जो हमारे थर्मल इंटरेक्शन को परमिट करेगा, ठीक है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और एडियाबैटिक वॉल किसे कहेंगे, एडियाबैटिक वॉल किसे कहेंगे, जो प्रिवेंट करेगा, जो प्रिवेंट करेगा उसे हम एडियाबैटिक थर्मल इंटरेक्शन करेगा कहेंगे, और जो परमिट करेगा उसे हम डायथर्म थर्मेटिक वॉल कहेंगे।
Next, the door of a running refrigerator inside a room was left open, which of the following is correct? जो रेफ्रिजरे-, रनिंग रेफ्रिजरेटर का डोर है दोस्तों वो ओपन रह गया, तो कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट होगा? तो ये तो आप लोगों ने अपने रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग में पढ़ा ही होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे जो रूम होगा वो ग्रेजुअली वार्म अप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रूम जो है वार्म अप हो जाएगा। That is option number and C. Next, compress air coming out from a punctured football. Compress air जो फुटबॉल से बाहर निकलता है वो क्या होगा, बिकम कूलर। बाहर निकलने के बाद वो क्या होगा, बिकम कूलर हो जाएगा। Next, water contain in a beaker can be made to boil by passing steam through it. Water contain in a beaker can be made to boil by passing steam through it. It is possible और नॉट? क्या ये पॉसिबल है कि नहीं दोस्तों? ये किस कंडीशन में पॉसिबल है? जिस कंडीशन में मतलब जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर से अगर हम ज़्यादा उस कंडीशन में प्रेशर क्रिएट कर दे तो वहाँ पे ये कंडीशन पॉसिबल हो जाएगा। तो at a pressure greater than that of atmospheric pressure, water contain in a beaker can be made to boil by passing steam, steam through it. Next, during throttling, throttling में क्या होता है दोस्तों? ड्यूरिंग थ्रॉटलिंग हमारा हीट एक्सचेंज नहीं होता है, नो वर्क डन होता है, वर्क डन नहीं होता थ्रॉटलिंग प्रोसेस में, हमारा हीट एक्सचेंज होगा ही नहीं, वर्क डन होगा ही नहीं और इंटरनल एनर्जी में कोई चेंजेस आएगा नहीं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, all of the above answers are correct. Next, the energy of the molecular motion appears as. Molecular motion का जो एनर्जी है वो कैसे अपेयर करता है दोस्तों, किस तरह का? Heat. Heat. The energy of a molecular motion appear as heat. Next, a sudden fall in a barometric reading is a sign of. अगर बैरोमेट्रिक रीडिंग में, बैरोमीटर से क्या नापते हैं दोस्तों, बैरोमीटर से हम क्या नापते हैं? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। बैरोमीटर से हम क्या मेजर करते हैं? अगर बैरोमीटर के रीडिंग में सडन फॉल होता है तो इससे क्या समझ में आता है दोस्तों, कि ये स्ट्रॉम को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है, स्ट्रॉम को इंडिकेट कर रहा है। आप ये बताइए कि बैरोमीटर से हम क्या नापते हैं? सडन अगर राइज हो जाएगा बैरोमीटर में, सडन राइज हो जाएगा दोस्तों, तो ये क्या इंडिकेट करेगा? सडन राइज, सडन राइज। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। Next, the uni-, the unit of universal gas constant is. Universal gas constant का यूनिट कौन सा है दोस्तों? Erg per kelvin, that is option number N D. Calorie is a measure of, calorie किसका मेजर है? कैलोरी हमारा क्वांटिटी ऑफ हीट का मेजर है। कैलोरी किसका मेजर है हमारा? Quantity of heat, that is option number B. Next, 1 K G F per centimetre square is equal to. एक K G F per centimetre square किसके इक्वल है दोस्तों? ये हमारा किसके इक्वल है?
बताइए। 735.6 mm ऑफ एच जी के इक्वल है। Next, barometric pressure is equal to, barometric pressure कितना इक्वल है? बैरोमेट्रिक प्रेशर होता है हमारा 760 mm of H G, 761 atmospheric pressure 760 mm of H G. दोस्तों हमारे class को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप, अ, वेबसाइट में ये सारे क्वेश्चंस हमारे अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा Telegram का लिंक भी मिलेगा, वहाँ से आप हमारे ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। Thank you.